डियर उस्टेंट्स गुड मॉर्निंग यह निव स्लाइबस पर आधा रेतल क्लास नाइन थेट लेशन वन के कुश्चन अंसर्स हैं इस्टेडी कीजिए और अपने ग्यान में ब्रदी कीजिए सबसे पहले यहां पर मैं पाठ का नाम डाल देता हूं लेस्टन वन दे फन दे हैड आपकी मुईरुच यह लिए आपर क्लास भी पड़ा हुआ है कुश्चन वन हाउ ओल्ड आर मारजी और टामी मारजी और टामी की आयू क्या है यह कुश्चन है पार्ट के अधा पर जैसा कि हमने शुरू में पढ़ा है मारजी की आयू उसमें ग्यारा वर्स की थी और टामी की आयू उसमें तेरह वर्स की थी तो यही एस्प लिखेंगे, मार्जी वाज, एलेवन, हॉाइल टॉमी, वाज थर्टीन यर्स ओल्ड, दो यर्स, ओल्ड, मार्जी 11 वर्स का था, जबकि टॉमी 13 वर्स का था, आपका एंसर एक यह और धहां रखिए, यह आपके वेरी साइट कोईश्यन अंसर है, वेरी साइट कोईश्यन अंसर का मतलब होता है, बहुत छोटे, जिसका केवल एक वाक्य में कह दिया, या दो चार पांच सब्दों में ही जिसका उत्तर पूरा किया जासके जासके ऐसे questions हैं, इस बार परिछा में हर प्रकार के questions अब पूछे जाएंगे जो आपकी नई सिक्षानीत है, उसके हिसाब से तो यह आपका उसी से related question था, अगला question है, what did Margie write in her diary, what her Margie, what did Margie write in her diary, Margie ने अपनी diary में क्या लिखा, अंसा लिखेंगे, Margie जब शुरू में ही आपके लेशन केंटर कताया गया है, बताया गया है, कि Margie ने अपनी diary में लिखा, Tommy ने आज एक वास्तविक पुस्तक प्राप्त की, बस लिखेंगे, Margie, wrote in her diary, today, Tommy found a real book, आपका question complete हो गया, question 3, थर्ड question है, हाइड मार्जी इवर सीन ए बुक बिफोर, हाइड मार्जी इवर सीन, क्या मार्जी ने कभी देखा था, अब बुक एक पुस्तक को बिफोर माने इसके पहले, क्या मार्जी ने कभी इसके पहले कोई पुस्तक देखी थी, तो अंसर मिलेगा, नहीं, मार्जी ने इसके पहले कभी भी कोई पुस्तक नहीं देखी थी, No, Margie had never seen a book before नहीं, Margie ने इसके पहले कभी कोई पुश्तक नहीं देखी थी जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया है, दोनों ही बच्चे कम्प्यूटर पर पढ़ते थे, आधनिक जनरेशन वाले वो स्टूडेंट्स थे अगला कुश्यन आपका है, What things about the book? दिट सी फाइंड इस्टेंज? वहाँ पुश्तक के विशय में काउन सी चीज बिचित्र पाती है? उसको अब ध्यान रहे, जो मार्जी थी, मार्जी एक लड़की का नाम है, जबकि टामी एक लड़का था, तो आप इसमें लिखेंगे, The book was printed on paper, The book was printed on paper, पुश्तक कागज पर छप्ती थी, the words did not more, Eyes they moved on a screen, The book was printed on paper, पुश्तक कागज पर छप्ती थी, The words did not move, Eyes they moved on a screen, जिस प्रकार से वे screen पर परदे पर दिखते थे, वे से सब्द उस पर नहीं दिखाई देते थे, When she turned book to the pages before, When she turned the book, Pages before, It hide the same words, On it, That it hide, When she read, It hide the, For the, First time, What things about the book did she find strange, वहा, पुश्तक के विशे में काउन सी बाते अजीब पाती है, अंसर है, The book was printed on paper, पुश्तक को पेपर पर कागज पर छापा जाता था, The words did not move, Eyes they moved on a screen, जिस प्रकार से सब्द, तो किसी परदे के उपर, इस्क्रीन के उपर चलते थे, उस प्रकार से वह सब्द नहीं चलते थे, When she turned the book pages before, जब वहा इसके पहले, पेजों को बुक को परटती थी, It hide the same words on it, तो इस पर वही सब्द मिलते थे, जब उसने इसको पहली बार पढ़ा था, ये आपका अंसर कंप्लीट हो गया,